Now let us talk about mRNA vaccine. छोटा है, सात नंबर में पूछेगा और सात लेकर के चला जाएगा, अगर नहीं बता पाए तो। तो हमें कुछ चीज़ों का सिर्फ डेफिनेशन ही पता होना चाहिए। जैसे मैंने डाकर के बारे में डेफिनेशन तुम पता रहता ना तो तुम दो चार पॉइंट भी लिख देते तो तुमको पूरा नंबर। कंपटीशन में एज ऐसे ही क्वेश्चन देते हैं। रशिया यूक्रेन ये वॉर सब पढ़ के जाएगा, इसराइल का कंफ्लिक्ट सब पढ़ के जाएगा, बट ये सब टॉपिक छूट जाता है और बहुत कष्ट देता है। जैसे पिछले बार पूछा था ना वो तुम्हारा स्काउट एंड गाइड वाला या था वो एनसीसी समथिंग ऐसा कुछ था, था। चलो देखते हैं mRNA vaccine क्या है। देखो vaccine बनाने का टेक्नोलॉजी है mRNA vaccine. मैं कोई साइंस का एक्सपर्ट आदमी हूँ नहीं, पहले बता देता हूँ, लेकिन ना काम चलने भर जानकारी हम आपको दे सकते हैं। इस टेक्नोलॉजी में हम क्या करते हैं, देखो पहले क्या करते थे ना हम लोग कि vaccine बनाने का जो पुराना तरीका है तो उसमें क्या करते हैं कि एक तो वायरस पकड़ के लाते हैं, ठीक है, इस वायरस को हम लोग चरस पिला देते हैं। अब ये चरस पी लिया, इसको पता नहीं इसको करना क्या है, ठीक है, कमज़ोर कर दिया इस वायरस, और इस कमज़ोर वायरस को मेरे शरीर में डाल दिया, मेरा शरीर का एंटीबॉडी ये सब जो है इस पर ट्राई करेगा, इसे लड़ेगा, ठीक है, लड़ते लड़ते सीख जाएगा कि अच्छा ये सब वायरस ये सब काम करता है। वो नशे में बेचारा धीरे धीरे पंच मार रहा है, लेकिन हमारा बॉडी को आभास हो गया कि इस तरह का आदमी आएगा तो इसको ऐसे डील करना है, ठीक है। तो अगले बार इसका ही भाई अगर मेरे से लड़ने के लिए आता है जो अपने अच्छे खासे हेल्दी हालत में है, तो हम उससे भी लड़ लेंगे। यही सिस्टम था। इनएक्टिवेटेड वायरस को हम बॉडी में डालते थे, ठीक है। mRNA vaccine में ऐसा अपन नहीं करते हैं, ठीक है, यहाँ पे डायरेक्ट वायरस हम लोग इम्पोज नहीं करते बॉडी में, और इसी चीज़ को हमको समझना है, ठीक है। तो यहाँ पे अपन क्या करते हैं कि instead of putting an inactivated virus in the body to activate immune system, vaccine using this technology use mRNA. mRNA क्या है? ये राइबोन्यूक्लिक एसिड जो है उसी का एक टाइप होता है mRNA. तो mRNA को ही हम सीधा ट्रांसफर कर देते हैं बॉडी में to deliver a message. mRNA क्या होगा ना कि वो कोडिंग है एक तरह से, तो वो कोडिंग हमारे बॉडी तक पहुंचाने का हम कोशिश करते हैं। एक मैसेंजर होगा, इसीलिए इसको mRNA कहते हैं, मैसेंजर आरएनए। तो आरएनए के जरिए हम मैसेज बॉडी को पहुंचाते हैं कि देख इस तरह का वायरस आएगा तो तेरे को इस तरह से लड़ना है, without sending the direct virus, ठीक है। इससे क्या होगा, इससे फायदा ये है कि mRNA अब कैसे अब बोलोगे कि कैसे भेजते हैं, तो हम हाथ जोड़ लेंगे, हमको नहीं पता कैसे, और वो पूछेगा भी नहीं।
वो तुमसे बस यही पूछना चाहेगा mRNA vaccine में और बाकी ट्रेडिशनल vaccine बनाने के मेथड में क्या डिफरेंस है। तो हम बोलेंगे सर ट्रेडिशनल vaccines में हम इनएक्टिवेटेड वायरस का इस्तेमाल करते थे, इसके दो तीन, अ, घाटे भी हैं, अ, मतलब ये, वो उसके प्रॉब्लम्स दो तीन थे। पहली बात की इनएक्टिवेटेड वायरस था तो वायरस ही, इससे क्या होता कि भले वो चरस पिए हुए लेकिन एक दो फैट तो बढ़िया लगा ही देगा। और इसमें इसीलिए आप देखते थे कि पहले जो है जैसे आप, अ, कोई vaccine वगैरह पड़ता है तो बच्चा थोड़ा सा बीमार पड़ जाता है, थोड़ा सा फीवर उसको आ जाता है। mRNA vaccine में क्या है कि सिर्फ मैसेज बताए कि देख ऐसे करेगा तो ऐसे तेरे को लड़ना है, ठीक है, इसमें हम बीमार किए नहीं इंसान को, ठीक है, तो एक ये फायदा है। और दूसरा है क्या कि हर बार बैक, अ, आप देखेंगे वायरस का नया नया वेरिएंट आता रहता है, तो mRNA मैसेजेस में उन वेरिएंट्स को एकोमोडेट कर पाना बड़ा आसान है, क्योंकि उसमें आरएनए में ही हम थोड़ा बहुत चेंज कर देंगे, नहीं तो फिर हमको उसी तरह का नया फिर वो ट्रेंड का वायरस ढूंढना पड़ेगा, फिर उस पर वर्कआउट करके उस पर उसमें vaccine बनाना पड़ेगा। तो vaccine को अपडेट करते रहना आसान हो जाता है, इफेक्टिवनेस बरकरार रखना ईजी हो जाता है। ठीक है, समझ में आ गया mRNA vaccine method, method क्या है नॉर्मल चीज़ों से। एडवांटेज यही सेफ्टी है, इजी टू अपडेट है, ठीक है। दिक्कत क्या है, पहला कि अब देखो mRNA पे काम कर रहे हो, वहां तो सीधा वे-, वे-, ये पकड़ना था ना, वायरस पकड़ना था, तो चरस पिलाना था और दे देना था बॉडी में, तो वो इजी था टेक्नोलॉजिकली। ये टेक्निकल सोफिस्टिकेशन, तकनीकी रूप से और दक्षता खोजता है। और दूसरी बात कि mRNA को स्टोर बहुत लो टेम्परेचर पे किया जाता है, लाइक माइनस वन एट्टी डिग्री या समथिंग वन हंड्रेड डिग्री सेल्सियस। और इसको ट्रांस जब इतना कम टेम्परेचर पे स्टोर करोगे चीज़ों को तो उसके लिए इंफ्रास्ट्रक्चर लगेगा, अच्छा खासा तगड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर लगेगा, तो फ्रैजाइल है, नहीं तो ये खराब हो जाएगा, तुम्हें पता भी नहीं चलेगा तुमने डोज ले लिया vaccine का, और vaccine जो है ये लोग पहले निकाल कर उसको रूम टेम्परेचर पे रख दिया है, ठीक है। तो ऐसे में क्या होगा, तुमको भी लग रहा है कि भाई vaccine तो हमने ले लिया है, vaccine लिया भी नहीं तुमने, ये समस्या आ सकती है।